Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हम देख रहे हैं chapter heat from SSC class 10 science 1 lesson number 5, जिसका आज देखेंगे Lecture नंबर 4, जिसमें Specific Heat Capacity के बारे में बात करेंगे। Heat capacity क्या होती है, Heat exchange किस तरह होता है एंड Specific Heat को मेजर किस तरह किया जाता है यूजिंग अ calorimeter. इन सारे टॉपिक्स के बारे में बात करने वाले हैं। If you are new to channel, subscribe करना मत भूलना, शेयर करना वीडियो को, लाइक भी करना। चलिए शुरू करते हैं। हमारी आज की कहानी शुरू होगी विथ unit of Heat. पहले यूनिट समझ लेते हैं Heat का। दो टाइप के यूनिट के बारे में हमें बात करनी है। एक होता है SI unit, system international unit. एक और बार, system international unit. International unit है जो सब जगह यूज किया जाता है, सारे लोग यूज करते हैं, और वो यूनिट है Joule. ये हमें पता है, आपको पता है, मुझे पता है, सबको पता है। SI unit है Joule. एंड दूसरा जो यूनिट होता है वो है cgs unit. ध्यान से सुनना, cgs मतलब centimetre gram second. Centimetre gram second system होती है यूनिट्स की। एंड एक बात आपको यहां बताता हूं, SI unit है Joule, मानते हो एनर्जी का SI unit Joule है, लेकिन cgs unit एनर्जी का होता है अर्ज, ERG अर्ज। लेकिन जब आप Heat की बात करते हो, स्पेसिफिकली Heat की, तो Heat के लिए Calorie यूज किया जाएगा इन cgs सिस्टम। तो SI unit रहेगा Joule Heat का एंड cgs unit रहेगा Calorie फॉर Heat. Calorie सिर्फ Heat के लिए रहेगा, बाकी सारी एनर्जीज के लिए रहेगा अर्ज। Are you understanding? ठीक है, तो अब ये Calorie क्या है इसको हम समझ लेते हैं with the help of one simple example. यहां लगाया एक बर्नर, बर्नर के ऊपर लिया है टेस्ट ट्यूब, टेस्ट ट्यूब में लिया है पानी। कितना पानी लिया है? 1 ग्राम वाटर। अभी आप कमेंट में डालोगे आके कि सर पानी तो लीटर में, मिलीलीटर में मेजर किया जाता है, आपने ग्राम लिखा है, ग्राम तो मास का यूनिट है, ये गलत है। ऐसा नहीं होता ना। देखो सुनो, वॉल्यूम का मेजरमेंट किया जाता है लीटर में एंड मिलीमीटर में, वॉल्यूम। लेकिन जब आप मास की बात करते हैं तो मास तो किलोग्राम एंड ग्राम में किया जाएगा। पानी को मास नहीं है क्या? पानी का वजन नहीं होता? तो यहाँ पे 1 ग्राम लिखा है, वो गलत है क्या? बिल्कुल नहीं है। पानी को हम ग्राम में, किलोग्राम में मेजर कर सकते हैं। तो ध्यान से सुनना, 1 ग्राम वाटर लिया है, इसका टेम्परेचर है 14.5 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। इसको मैंने Heat प्रोवाइड की, नीचे से मैंने गर्म किया तो इसका टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, कितना हो गया? 15.5 डिग्री सेल्सियस। तो हुआ क्या, 1 ग्राम वाटर था मेरे पास, उसका टेम्परेचर 1 डिग्री से इंक्रीज हुआ। आई रिपीट, 1 ग्राम वाटर का टेम्परेचर 1 डिग्री से इंक्रीज हुआ, तो जो Heat मैंने प्रोवाइड की वो Heat कितनी थी? 1 Calorie.
नहीं समझे? डेफिनेशन सुनो। The amount of heat necessary to raise the temperature of 1 gram of water. एक ग्राम वाटर का टेम्परेचर रेज करना है by 1 degree Celsius from 14.5 degree Celsius to 15.5 degree Celsius, that is called as 1 calorie of heat. कहानी समझ में आ रही है? बहुत ही सिंपल चीज है। एक ग्राम पानी है, उसका टेम्परेचर एक डिग्री से बढ़ाना है तो मुझे जो हीट देनी पड़ेगी वो रहेगी 1 Calorie. एंड यहाँ पे Calorie एंड Joule के बीच में क्या संबंध है, क्या रिलेशनशिप है, वो देख लीजिए। 1 calorie is equal to 4.18 joules. Calorie बड़ा होता है, Joule थोड़ा छोटा होता है, फिर भी Joule SI system में आएगा एंड Calorie cgs सिस्टम में आने वाला है। ठीक है, 1 calorie is equal to 4.18 joules. ये ऑब्जेक्टिव्स में आ सकता है, एमसीक्यू में आ सकता है, कहीं पे भी एक मार्क के लिए पूछा जा सकता है। तो अब ये छोटी-छोटी बातें हो गई, तो थोड़ी बड़ी-बड़ी बातें करते हैं। यहां पे बड़ा सा बीकर लिया है और उसमें पानी कितना है, 1 किलोग्राम, मास बता रहा हूं, वॉल्यूम नहीं, 1 किलोग्राम ऑफ वाटर है। अब 1 किलो पानी का टेम्परेचर अगर मुझे 1 डिग्री से बढ़ाना है तो मुझे, उसको मुझे कितनी हीट देनी पड़ेगी, 1 किलो Calorie. देखो 1 ग्राम को Calorie लगता है तो 1 किलोग्राम को किलो Calorie लगेगा। सिंपल हिसाब है ना। डेफिनेशन देखिए, the amount of heat necessary to raise the temperature of 1 kg of water by 1 degree Celsius from 14.5 degree Celsius to 15.5 degree Celsius is called as 1 kcal. Kcal मतलब क्या, kilo calorie of heat. And calorie kilo calorie का संबंध एकदम सिंपल है, 1 kilo calorie is equal to 1000 calories. तो यहाँ पे दो चीजें क्लियर हो गई, Joule क्या है भाई, SI unit आता है, एंड Calorie क्या है, cgs unit है। फिर भी Calorie बड़ा होता है, calorie is equal to 4.18 joules and 1 kilo calorie is 1000 calories. ये बेसिक बातें समझ गए हैं, तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। आ जाते हैं आज के मेन टॉपिक, आज के मेन अट्रैक्शन पे, specific heat capacity. Specific heat capacity को समझने के लिए हमें करना पड़ेगा एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट। हमने लगा दिया गैस, गैस के ऊपर रखा बीकर, बीकर में लिया पानी एंड पानी को किया हमने बॉइल, बुड़ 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 बुड़, देखो बॉइल हो रहा है। इस उबलते हुए पानी के अंदर मैं डालूंगा 3 मेटल के गोले। पहला गोला रहेगा आयरन का, मेटल का स्फीयर है, दूसरा रहेगा कॉपर का एंड तीसरा रहेगा लेड का। अब ये तीनों मेटल के गोले उबलते हुए पानी के अंदर पड़े हुए हैं। अब ध्यान से सुनना, ये तीनों मेटल के स्फीयर पानी में से हीट एब्जॉर्ब करेंगे एंड उबलते हुए पानी का, बॉइलिंग वाटर का टेम्परेचर होता है 100 डिग्री सेल्सियस। तो कहना इसे आफ्टर सम टाइम, थोड़ी देर बाद तीनों स्फीयर्स का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाएगा। मानते हो कि नहीं? तो देखो, all the three spheres will reach a temperature of 100 degree Celsius after some time. अब मान लेते हैं कि तीनों स्फीयर्स का टेम्परेचर 100 डिग्रीज हो गया, फिर मैंने वो गोले पानी में से निकाल लिए और उसको मैंने वैक्स के स्लैब पर चढ़ा दिया।
चढ़ा दिया।
वैक्स को हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे भी याद नहीं है, मेण इज इट, पता नहीं, कमेंट में डाल देना अगर आपको पता है। तो मैंने मेटल के स्फीयर्स को, गोलों को वैक्स के ऊपर एक एक करके डाल दिया। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, तीनों का टेम्परेचर 100 डिग्रीज है, तीनों का टेम्परेचर सेम है। तो हुआ क्या, देखिए क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हो। आयरन का जो गोला था वो सबसे डीप तक, सबसे अंदर तक घुसा, कॉपर का जो गोला था वो मिडल तक आया एंड लेड का था वो थोड़ा ही नीचे तक जा पाया। तो ऐसा क्यों हुआ, आइए समझते हैं। कहानी समझ गए यहां तक, अब इसका रीजन समझ लेते हैं। देखिए पहली बात, सबका टेम्परेचर सेम था, ये बोलते रहने का मेरे साथ, सबका टेम्परेचर सेम था, बट तीनों स्फीयर्स के अंदर हीट एनर्जी अलग थी। ध्यान से सुनना, there was different heat energy present in each of the spheres. ऐसा कैसे हो सकता है? टेम्परेचर तो सबका सेम था लेकिन तीनों में हीट एनर्जी का क्वांटिटी अलग था। ध्यान से सुनते हैं। Iron absorbed maximum heat from water, iron ने पानी से मैक्सिमम हीट एब्जॉर्ब की एंड वो हीट उसने वैक्स को दी, वैक्स मेल्ट हुआ एंड आयरन का गोला सबसे डीप तक गया। Copper absorbed intermediate heat, copper ने आयरन से कम हीट एब्जॉर्ब की, वो मिडल तक आया, वैक्स को हीट दी उसने एंड वो मिडल तक आके रुक गया। And lead absorbed minimum amount of heat from water, वो हीट उसने वैक्स को दी एंड लेड का गोला ऊपर तक ही, स्टार्टिंग तक ही थोड़ा सा नीचे जाके रुक गया। तो कैन आई से यहां पे ध्यान से सुनना, कैन आई से हर एक मटेरियल का, हर एक सब्सटेंस का हीट एब्जॉर्ब करने का कैपेसिटी अलग होता है। भले उनका टेम्परेचर सेम हो, फिर भी सारे मटेरियल्स अलग-अलग अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब करते हैं, सबकी हीट एनर्जी सेम होती नहीं है। Are you understanding? तो यहां पे हम क्या बोल सकते हैं, the property which determines the amount of heat absorbed by a sphere. हर एक स्फीयर अलग-अलग अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, हर एक स्फीयर की अपनी एक प्रॉपर्टी है, अपनी एक कैपेसिटी है हीट एब्जॉर्ब करने की। That capacity of absorbing heat is different for the three spheres. Are you understanding? तीनों का टेम्परेचर सेम रहेगा, फिर भी वो लोग अलग-अलग अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब करते हैं, सबकी हीट एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी अलग है। तो इस प्रॉपर्टी को हमने नाम क्या दिया है? This property is called nothing but specific heat capacity. एकदम सिंपल। देखिए तो इसका डेफिनेशन समझ लेते हैं हम। The amount of heat energy required to raise the temperature of a unit mass of an object, unit mass मतलब 1 ग्राम बाय 1 डिग्री सेल्सियस। मतलब आपके पास 1 ग्राम मटेरियल है, 1 ग्राम ऑब्जेक्ट है, उसका टेम्परेचर आपको 1 डिग्री से बढ़ाना है। 1 ग्राम का टेम्परेचर 1 डिग्री से बढ़ाने के लिए हमें जो हीट देनी पड़ेगी, that is called as the specific heat of that object.
नहीं समझा? काफी सिंपल है, एग्जांपल देता हूं, सुनो। वाटर की बात करते हैं। अभी हमने unit of Heat में पढ़ा था, 1 ग्राम वाटर है, उसका टेम्परेचर 1 डिग्री से बढ़ाना है, 1 ग्राम वाटर 1 डिग्री राइज, तो मुझे उसको 1 Calorie ऑफ Heat देनी पड़ती है, मानते हो? तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, 1 Calorie पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस राइज इन टेम्परेचर। 1 ग्राम पानी का टेम्परेचर 1 डिग्री से बढ़ाने के लिए 1 Calorie Heat देंगे, 1 Calorie पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस। तो इसको अगर हम ऐसे लिखें, 1 Calorie पर स्लैश ग्राम डिग्री सेल्सियस, तो यहां पे आपको Specific Heat का यूनिट समझ में आ रहा है, Calorie पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, ये यूनिट होता है Specific Heat का। अरे कहानी समझ रहे हो, ये तो वाटर की बात हो गई। आयन की बात करते हैं। आयन का क्या है देखो, 0.11 Calorie पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। अगर इसका मीनिंग आपको समझ में आ गया तो वीडियो यहीं पे पॉज करना और इसका मीनिंग कमेंट में पोस्ट कर देना। अब इसका मतलब समझ लो। अगर आपके पास 1 ग्राम आयन है, कितना? 1 ग्राम आयन, एंड उसका टेम्परेचर आपको 1 डिग्री से बढ़ाना है, तो आपको कितनी Heat देनी पड़ेगी? 0.11 Calorie. वाटर का कितना होता है? 1 Calorie. आयन का कितना है? 0.11 Calorie. तो जल्दी कौन गर्म होगा? Heat कम कौन एब्जॉर्ब कर रहा है? आयन। तो इसका टेम्परेचर फटाफट बढ़ेगा, तो तवा जल्दी गर्म होगा पानी से, पहला वाला एग्जाम्पल जो हमने देखा था। फिर कॉपर की बात करते हैं, 0.095 Calorie पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। अब तो आपको समझ में आ गया होगा, अगर आपके पास 1 ग्राम कॉपर है, उसका टेम्परेचर 1 डिग्री से बढ़ाना है, तो कितनी Heat दोगे? 0.095 Calorie. तो देखो टेम्परेचर तो 1 डिग्री से दोनों का बढ़ रहा है, आयन का भी और कॉपर का, लेकिन ज्यादा Heat कौन एब्जॉर्ब कर रहा है? आयन एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है। तो आयन के पास ज्यादा Heat है तो वो वैक्स के अंदर ज्यादा डीप तक जाएगा, सिंपल सी बात है। एंड लेड की बात करते हैं, 0.03 Calorie पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। 1 ग्राम लेड है, उसका टेम्परेचर 1 डिग्री से बढ़ाना है, तो हमें सिर्फ 0.03 Calorie देनी पड़ेगी। थोड़ी सी Heat दोगे, लेड का टेम्परेचर फटाक से बढ़ेगा। कहानी समझ में आ गई। आयन सबसे ज्यादा Heat एब्जॉर्ब करता है तो वो एकदम डीप तक जाएगा। कॉपर ने आयन से थोड़ी कम Heat एब्जॉर्ब की तो वो मिडल तक आके रुक गया। And lead absorbed minimum amount of Heat, इसलिए वो ऊपर ही था, थोड़ा सा अंदर गया बस। यहां तक कहानी समझ में आ गई, I hope समझ में आ गई, बेस्ट ट्राई कर रहा हूं मेरी। दूसरी बात, यूनिट की बात करते हैं Specific Heat की। cgs unit जो है, सेंटीमीटर ग्राम सेकंड सिस्टम वाला unit, Calorie पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, ये तो हमने देखा, बराबर है। तो SI unit joules में रहेगा, SI unit है जूल्स पर केजी डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब क्या होगा, अगर आपके पास 1 केजी सब्सटेंस है और उसका टेम्परेचर आपको 1 डिग्री से बढ़ाना है, 1 केजी का टेम्परेचर 1 डिग्री से बढ़ाना है, तो कितना जूल्स एनर्जी देना पड़ेगा, जूल्स पर केजी डिग्री सेल्सियस।
समझ में आया? ठीक है, चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। हमने यहां पे लिया है एक पर्पल कलर का ऑब्जेक्ट, इसको हम गर्म करेंगे, नीचे लगा देंगे बर्नर, बर्नर को किया चालू, वी आर प्रोवाइडिंग हीट। अब इस ऑब्जेक्ट का Specific Heat, देखो Specific Heat को डिनोट किया जाता है बाय अल्फाबेट सी। अगर आपने फॉर्मूला में कहीं पे भी सी देखा, सी मतलब क्या? Specific Heat. इस ऑब्जेक्ट का मास रहेगा एम, एंड अगर उसको हम गर्म कर रहे हैं तो टेम्परेचर इंक्रीज होगा, तो increase in temperature will be denoted by delta T. Triangle मतलब डेल्टा, डेल्टा टी, ठीक है। तो इस ऑब्जेक्ट ने टोटल कितनी हीट एब्जॉर्ब की, टोटल हीट एब्जॉर्ब्ड, ये हमें पता चलेगा by a very simple formula, mass M into C specific heat into delta T increase in temperature, M C delta T. Total heat absorb by any object, अगर आप उसको गर्म कर रहे हो तो वो क्या रहेगा, M C delta T. And यहां पर अगर हम इस ऑब्जेक्ट को ठंडा करें, चिल करें, तो भाई इसकी Specific Heat तो सी रहेगी, मास रहेगा M, and decrease in temperature रहेगा delta T, change in temperature delta T. तो heat lost by the object again by the same formula M mass into C specific heat into change in temperature, decrease in temperature delta T. तो एक सिंपल सी बात समझ लेना, अगर आपने ऑब्जेक्ट को गर्म किया तो उसने जितनी हीट एब्जॉर्ब की उतनी ही हीट वो लूज करेगा जब उसको आप ठंडा करोगे, ठीक है। तो heat absorbed and heat lost, इसका क्वांटिटी, इसका वैल्यू सेम रहेगा एमसी डेल्टा टी। एब्जॉर्ब में वो ले रहा है, लॉस्ट में वो दे रहा है, लेकिन सेम अमाउंट ऑफ हीट देगा और लेगा, एमसी डेल्टा टी। कहानी समझ रहे हो, काफी सिंपल सी चीज है। अभी यहां पे आपको Heat exchange का भी एक छोटा सा आइडिया दे देता हूं, कंसेप्ट बता देता हूं। समझो हमने एक डब्बा लिया, दिस डब्बा box is made up of heat resistant material, मतलब डब्बे के अंदर जो भी Heat exchange हो रहा है, मस्ती हो रही है, हीट डब्बे के बाहर जाने वाली नहीं है, सारी हीट डब्बे के अंदर रहेगी। हीट रेजिस्टेंट मटेरियल का डब्बा है। अब इस डब्बे में मान लो मेरे पास दो ऑब्जेक्ट है, एक है हॉट ऑब्जेक्ट लाल वाला, ब्लू वाला कोल्ड ऑब्जेक्ट। सिंपल सी भाषा में यहां पे क्या होने वाला है बता देता हूं आपको। हॉट ऑब्जेक्ट अपनी हीट कोल्ड ऑब्जेक्ट को दे देगा, हॉट ऑब्जेक्ट देगा, हीट देगा, एंड कोल्ड ऑब्जेक्ट लेगा, हीट लेगा। तो यहां पे सिंपल एक्सचेंज ऑफ हीट होने वाला है। सो देखो, the cold object gains heat energy and the hot object loses heat energy, simple. And ये एक्सचेंज कब तक होगा? जब तक दोनों का टेम्परेचर सेम नहीं हो जाता है। जब तक दोनों का टेम्परेचर सेम नहीं हो जाता है तब तक Heat exchange होगा from hot object to cold object, simple.
देखिए जब तक दोनों का टेम्परेचर, दोनों का कलर सेम नहीं हो जाता है तब तक वहां पे Heat exchange होने वाली है। तो अल्टीमेटली हमें पता क्या चलता है, the heat lost by the hot object, जितनी हीट हॉट ऑब्जेक्ट ने लूज की that is equal to the heat gained by cold object. Simple, जितनी हॉट ने दी उतनी ही कोल्ड ने ली। क्या ली? हीट ली। This is called as the principle of heat exchange. जितना दिया उतना लिया, सिंपल। यहां तक बात समझ गए? चलिए थोड़ा आगे जाते हैं, बात करते हैं मेजरमेंट ऑफ Specific Heat की, इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक। इसके बाद न्यूमेरिकल्स बचेगा जो हम अगले लेक्चर में देख लेंगे। अभी देखो, Specific Heat को मेजर करने के लिए मुझे चाहिए एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट कॉल्ड एज calorimeter. ये डब्बा, ये है हमारा calorimeter. इसका कंस्ट्रक्शन पहले समझ लो। सबसे ऊपर है हीट रेजिस्टेंट लिड। लिड मतलब ढक्कन। अब ये ढक्कन हीट रेजिस्टेंट है, मतलब अंदर जो भी Heat exchange होगा वो अंदर ही रहेगा, हीट बाहर जाने वाली नहीं है, अंदर की गर्मी अंदर, हीट रेजिस्टेंट लिड। फिर ब्लैक कलर का जो आउटलाइन है that is the outer vessel, बाहर का डब्बा, एंड अंदर जो ऑरेंज कलर का दिख रहा है that is the inner vessel, अंदर वाला डब्बा। दो डब्बे होते हैं, outer vessel, inner vessel. Inner vessel is made up of copper, तांबे का, ये हमें याद रखना है। Inner vessel is made up of copper and inner vessel के अंदर पानी है। एंड लास्ट बात, outer vessel and inner vessel के बीच में गैप दिख रहा है, that is the air cavity. एकदम सिंपल, हीट रेजिस्टेंट लिड है, आउटर वेसल है, इनर वेसल है, एयर कैविटी है एंड इनर वेसल के अंदर पानी है। बेसिक बातें हो गई, हटाओ इसको। अब मैंने क्या किया, एक मेटल का गोला, गरम गरम हॉट मेटल स्फीयर लिया एंड उस मेटल के गोलों को, गोले को मैंने पानी में डाल दिया। तो ये मेटल का गोला ठंडा होगा, अपनी हीट लूज करेगा। देखो वहां पे हीट लूज कर रहा है, ठंडा हो रहा है, ठीक है। मेटल स्फीयर ने हीट लूज कर दी, तो किसने हीट गेन की? Water will gain heat and water is in contact with inner vessel of calorimeter, तो वो इनर वेसल भी हीट गेन करेगा। तो मुझे बता दो एक बार, metal sphere will lose heat, water will gain heat and inner vessel of calorimeter will gain heat. तो हमारा इक्वेशन काफी सिंपल हो जाता है ना। Heat lost by the solid object, metal object, is equal to heat gained by water plus heat gained by calorimeter. जितना मेटल ऑब्जेक्ट ने दिया उतना ही पानी एंड calorimeter ने लिया। क्या लिया? हीट लिया। जितना हीट लूज हुआ उतना हीट गेन हुआ। काफी सिंपल है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि heat lost by solid object is denoted by Q. Heat lost by solid object is Q. तो Q is equal to heat gained by water Q1 plus heat gained by calorimeter Q2।
Q2, काफी क्यूट है। Q is equal to Q1 plus Q2, simple. तो हमें यहां पे तीन इक्वेशंस बताने हैं। सबसे पहला heat lost by the solid object कितना रहेगा भाई, M C delta T. M मतलब क्या, mass of solid object, into C मतलब क्या, specific heat of the solid object, metal का जो स्फीयर है, into decrease in temperature delta T. Simple, ये हो गया heat lost by solid object. तो हीट गेन्ड बाय वाटर कितना रहेगा, Q1 क्या रहेगा, M C delta T. M क्या है, mass of water into specific heat of water into पानी का टेम्परेचर बढ़ा, increase in temperature delta T, ठीक है। एंड तीसरा रहेगा heat gained by calorimeter Q2, क्या रहेगा, M C delta T, mass of calorimeter into specific heat of calorimeter into increase in temperature of calorimeter. तो ये तीन इक्वेशन हमें यूज करने हैं। अब आप बताओ मुझे, यहां पे अगर वाटर का Specific Heat मुझे पता है एंड calorimeter का भी Specific Heat मुझे पता है, तो क्या हम सॉलिड ऑब्जेक्ट का Specific Heat कैलकुलेट कर सकते हैं यूजिंग दीज फॉर्मूलाज? कर सकते हैं ना? करेंगे, न्यूमेरिकल्स में करेंगे, यहां पे नहीं करेंगे। यहां पे सिर्फ आपको मैं ये कंसेप्ट बता रहा हूं, ठीक है। तो ये हो गई सारी हीट की बातें। आई होप सारे कंसेप्ट एकदम क्रिस्टल क्लियर हो चुके हैं। पढ़ाने की पूरी कोशिश की गई, यहाँ पे 100% दिया गया है इन स्पाइट ऑफ बीमारी। आई होप समझ में आया है तो ठीक है, लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। ये तो हर बार बताता हूँ, कुछ नया नहीं है इसमें, लेकिन करना subscribe. And thank you so much for 10,000 subscribers and as usual thank you very much.